नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। तो दोस्तों, rajasthan_bstc college allotment 2024 की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, BSTC की फर्स्ट लिस्ट आ चुकी है। फर्स्ट लिस्ट में कितनी सीटें भरी हैं, कट ऑफ कितनी गई है दोस्तों, सेकंड लिस्ट अब कब आएगी, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट सेकंड लिस्ट का अब इंतजार कर रहे हैं। कल काफ़ी कमेंट आए कि सर सेकंड लिस्ट कब आएगी। और इसके अलावा दोस्तों BSTC में अब कितनी सीटें खाली बची हुई हैं, क्योंकि दोस्तों पहली लिस्ट जो आती है दोस्तों लगभग पिचासी से नब्बे प्रतिशत सीटें भर जाती हैं पहली लिस्ट में। रिपोर्टिंग के लिए दोस्तों आपको क्या करना है, रिपोर्टिंग कैसे करानी है, अपवर्ड मूवमेंट कैसे कर सकते हैं आप दोस्तों। अगर आपको जो है कॉलेज में जो मनपसंद कॉलेज नहीं मिली है, आपको ज़्यादा दूर कॉलेज मिली है, तो उसके लिए आप अपवर्ड मूवमेंट भी कर सकते हैं। तो पूरी जानकारी आपके साथ शेयर करूंगा, वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देख लेना। साथ में अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। BSTC college allotment की लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले चैनल के माध्यम से प्राप्त करने के लिए। तो दोस्तों वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय कोटा की तरफ से दोस्तों BSTC के लिए कल लिस्ट है वो जारी की गई है। पहली लिस्ट आ चुकी है। सबसे पहले अपडेट दे सकते हैं दोस्तों बीकानेर की तरफ से 11 अगस्त तक आपको फीस जमा करानी है और 12 अगस्त तक आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। लेकिन उससे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने कल भी अपडेट किया था कि 23 से चौबीस हज़ार सीटें पहली लिस्ट में भर जाएंगी और वही हुआ। प्री परीक्षा में चौबीस हज़ार एक सौ सत्रह अभ्यर्थियों को कॉलेज अलर्ट हुआ है, यानी कि पहली लिस्ट में चौबीस हज़ार एक सौ सत्रह विद्यार्थियों को कॉलेज मिल गई है। कितने नंबर पर मिली है वो मैं आगे बताऊंगा। अब जो सीटें बची हुई हैं दोस्तों, अठारह सौ तिरपन सीटें यहाँ पर बताई जा रही हैं जो अभी खाली बची हुई हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं रिजर्व कैटेगरी के लिए, यानी कि दोस्तों सीटें बहुत कम बची हुई हैं। और इस बार रिकॉर्ड तोड़, एक तो छात्रों ने ज़्यादा फॉर्म भरा था BSTC में, इसके अलावा एग्जाम भी काफ़ी सारे छात्रों ने दी है। तो चौबीस हज़ार एक सौ सत्रह विद्यार्थियों को तो कॉलेज मिल चुकी है और अठारह सौ तिरपन सीट आपकी खाली हैं। अगर आप अठारह सौ तिरपन को इसमें जोड़ते हो दोस्तों तो वही हो जाएंगी आपकी पच्चीस हज़ार नौ सौ सत्तर सीटें। यानी कि दोस्तों अब अठारह सौ तिरपन सीटें हैं, लेकिन आपको घबराना नहीं है। अभी दोस्तों जो चौबीस हज़ार एक सौ सत्रह सीटें हैं इसमें से मुश्किल से साढ़े तेईस हज़ार विद्यार्थी ही एडमिशन लेंगे, यानी कि इसमें से भी आपकी सात सौ सीट या छः सौ के आसपास सीटें खाली रहेंगी। अब वो कैसे होंगी वो मैं आपको आगे बताऊंगा। देखिए अभी इनको कॉलेज मिल चुकी है चौबीस हज़ार एक सौ सत्तर विद्यार्थियों को, तो इनको ज़रूरी नहीं कि आपको नज़दीक कॉलेज मिली है। काफ़ी सारे स्टूडेंट हैं जिनके कल मेरे को कमेंट आए हैं जिनके चार सौ चालीस नंबर थे, लेकिन उनको अपने जो ज़िला है उससे दूसरे ज़िले में वो भी आपके तीन सौ किलोमीटर दूर, ढाई सौ किलोमीटर दूर तक कॉलेज मिली है। यानी कि दोस्तों कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा हाई रही है। फॉर एग्जांपल मैं आपको यहाँ पर कुछ छात्रों के नंबर दिखाने की कोशिश करूँगा। कल काफ़ी सारे छात्रों ने मेरे पास अपने नंबर शेयर किए हैं, ये दे सकते हैं इनको जिनको कॉलेज मिली है, तो आप उनके नंबर और कैटेगरी देखिएगा, इससे आपको कट ऑफ का अंदाज़ा हो जाएगा। देखिए ओबीसी में चार सौ अड़तीस।
नंबर हैं, तब इस छात्र को कॉलेज मिली है दौसा में। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर एक और छात्र है, ओबीसी से इसके चार सौ अड़सठ है, इसको कॉलेज मिली है, डाइट कॉलेज मिली है। इसके अलावा दोस्तों एक और छात्र है, इसके चार सौ चवालीस हैं एमबीसी कैटेगरी से, इसको दोस्तों यहाँ पर कॉलेज मिल गई है। और यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों एक और छात्र है जिसके चार सौ चवालीस नंबर हैं, इसको भी दोस्तों यहाँ पर कॉलेज मिली है एससी कैटेगरी से। एससी कैटेगरी में अभी जो मिनिमम नंबर वाला है वो 423 वाला है, यानी कि 423 पर एससी कैटेगरी में कॉलेज मिली है। हालाँकि मैं ये नहीं बोला इससे कम पर भी मिली होगी एससी कैटेगरी में। देखिए ओबीसी में चार सौ अड़तीस और इसके अलावा दोस्तों ये एक और छात्र है दोस्तों, इसके नंबर देख सकते हैं एससी कैटेगरी से है, चार सौ छप्पन नंबर पर कॉलेज मिली है। और इसके अलावा एक और विद्यार्थी देखिए ओबीसी कैटेगरी से है ये, और इनको चार सौ इकतालीस पर कॉलेज मिली है। जी हाँ, चार सौ इकतालीस पर एक और विद्यार्थी यहाँ पर आप देख सकते हैं चार सौ सैंतालीस नंबर हैं एमबीसी कैटेगरी से, और ये एक और दोस्तों यहाँ पर एससी कैटेगरी से हैं चार सौ तेईस। यानी कि दोस्तों कल मेरे पास काफ़ी सारे छात्रों ने अपने नंबर शेयर किए थे, यानी कि अपने जो दोस्तों यहाँ पर स्क्रीनशॉट भेजे थे, उसमें मुझे अधिकतर विद्यार्थी जो मिले हैं वो 400 से ऊपर वाले मिले हैं, यानी कि चार सौ चार सौ तीस से ऊपर वाले। अगर मैं कट ऑफ की बात करूँ दोस्तों, ओबीसी की थोड़ा जो संभावना आ रही है कि ओबीसी में 430 तक कट ऑफ गई है, यानी कि ओबीसी की फर्स्ट लिस्ट जिनके 430 प्लस नंबर थे उनको ही कॉलेज मिली है। कट ऑफ मैंने आपको बताया था कि 400 प्लस रहेगी दोस्तों, 400 से ऊपर ही जाएगी। अब हालाँकि देखिए चौबीस हज़ार एक सौ सत्रह विद्यार्थियों को कॉलेज मिल चुकी है। अब इनको क्या करना होगा, रिपोर्टिंग करानी होगी। रिपोर्टिंग कैसे करानी, चलिए वो बता देता हूँ आपको। देखिए रिपोर्टिंग कराने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, आप तभी रिपोर्टिंग कराएँ जब आपको लगता है कि हाँ मैं कॉलेज में जा सकता हूँ। आप पहले कॉलेज में बात कर लें कि सर ऐसे ऐसे मुझे आपकी ये कॉलेज अलॉट हुई है, क्योंकि कॉलेज का उसमें पूरा एड्रेस है, और उसके बाद उनसे संपर्क करने के बाद अपने घर वालों से पूछने के बाद ही आप कॉलेज कॉलेज में एडमिशन लें, क्योंकि कुछ छात्र रिपोर्टिंग तो करा लेते हैं लेकिन बाद में वो कॉलेज नहीं जाते हैं तो उनका एडमिशन कैंसिल हो जाता है, क्योंकि आपको कॉलेज में जाना होगा या फिर आपको डोनेशन देनी होगी। तो ऐसे में आपको रिपोर्टिंग कैसे करानी है, देखिए रिपोर्टिंग कराने के लिए इस बोर्ड ने रिपोर्टिंग फॉर्म यहाँ पर जारी कर दिया है। रिपोर्टिंग फॉर्म के लिए जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे दोस्तों, आपको सबसे पहले तो अपना आईडी पासवर्ड से इसमें लॉगिन कर लेना है पोर्टल पर। जैसे ही आप counselling ID, roll number, mother name, date of birth से पोर्टल पर जो है लॉगिन कर लोगे, उसके बाद आपको तेरह हज़ार पाँच सौ पचपन रुपये की फ़ीस पहले जमा करानी होगी। जैसे ही आप फ़ीस जमा करा दोगे उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट सबमिट करने होंगे। डॉक्यूमेंट कौन कौन से सबमिट करने होते हैं, ऑनलाइन स्कैन होके दोस्तों ये कॉलेज वालों की तरफ जाएँगे, फिर आपको वही डॉक्यूमेंट लेके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट और उनकी सभी की फ़ोटोकॉपी भी होना ज़रूरी है, क्योंकि फ़ोटोकॉपी कॉलेज में जमा होती है, तो वो लेके आपको कॉलेज में जाना होगा। अब कॉलेज कितना दूर मिली है आप अपने हिसाब से देख सकते हैं कि आपको किस ज़िले में कॉलेज मिली है। कुछ छात्रों को तो उनके गृह ज़िले में ही कॉलेज मिल गई है, कुछ छात्रों को दोस्तों दूर कॉलेज मिली है। और देखिए डॉक्यूमेंट को लेकर मैं बता देता हूँ, ये देख सकते हैं यहाँ पर डॉक्यूमेंट की मैंने कल भी अपडेट किया था कि डॉक्यूमेंट आपके लिए कौन-कौन से होना ज़रूरी है।
देखिए ये तो है दोस्तों आपकी यहाँ पर कॉलेज तो मिल चुकी है, कॉलेज आई होप सबने चेक कर लिया होगा। तो पहला कॉलम तो कॉलेज चेक कैसे करनी है। दूसरा कॉलम है कि आपको तेरह हज़ार पाँच सौ पचपन रुपये फ़ीस जमा करानी है। अगर आप फीस जमा नहीं कराओगे ग्यारह तारीख तक तो आपका एडमिशन नहीं माना जाएगा। भले ही आपको कॉलेज मिल गई है, फिर सेकंड लिस्ट में या तो फिर दोबारा से आपको वो कॉलेज मिल जाएगी, या फिर हो सकता है कि आपसे ज़्यादा नंबर वालों को मिल जाए। हालाँकि दोबारा से वही कॉलेज मिल जाएगी अगर आप रिपोर्टिंग नहीं कराते हो बारह ग्यारह तारीख तक। इसके बाद दोस्तों बारह तारीख तक आपको कॉलेज में जाना होगा। कॉलेज वाले आपको कॉल भी करेंगे जैसे ही आप रिपोर्टिंग करा लोगे तेरह हज़ार पाँच सौ पचपन रुपये। और जहाँ तक मैं आपको बताऊँ दोस्तों, आप ई मित्र के द्वारा ही कराएं, अच्छे से ई मित्र से, ताकि कोई गलती ना हो, क्योंकि स्कैन होते हैं तो आप मोबाइल से तो इनको नहीं कर सकती हो। इसके बाद दोस्तों डॉक्यूमेंट को लेकर बात कर लेते हैं। डॉक्यूमेंट कौन से चाहिए, देखिए यहाँ पर डॉक्यूमेंट है वो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। ये ज़्यादा डॉक्यूमेंट नहीं है, ये सभी डॉक्यूमेंट आपको चाहिए होंगे, जैसे कि दसवीं और बारहवीं की मार्कशीट और इनकी फ़ोटो कॉपी, ओरिजिनल भी और आपको फ़ोटो कॉपी दोनों वहाँ पर ले जानी होंगी और स्कैन आपको ओरिजिनल करानी होंगी। इसके अलावा हस्तलिखित स्व घोषणा पत्र आपको एक प्रारूप बनाएगा, एप्लीकेशन सा लिखना है दोस्तों, उसमें आपको आधिकारिक वेबसाइट पर मैं आपको भी बता दूंगा। अभ्यर्थी का नवीन पासपोर्ट साइज फोटो, नवीन फोटो होना चाहिए, ज़्यादा पुराना फोटो नहीं होना चाहिए। और जाति प्रमाण पत्र, देखिए जनरल का तो होता नहीं है, S C S T O B C M B C E W S का जाति प्रमाण पत्र होता है, वो भी एक साल से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। तो ये और मूल निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए। सब कैटेगरी, अगर आप विधवा हैं, तलाकशुदा हैं, परित्याग हैं, रक्षाकर्मी हैं, एक्स सर्विसमैन हैं, तो इसके आपके दोस्त वहाँ सर्टिफिकेट होनी चाहिए। और ये है मूल डॉक्यूमेंट है, ज़्यादा डॉक्यूमेंट नहीं है। एक दो तीन चार पाँच छः, छः डॉक्यूमेंट हैं, दसवीं बारहवीं की मार्कशीट है, तो आप तो ये मान लीजिए। तो ओवरऑल और आधार कार्ड भी आप ले जा सकते हैं, हालांकि ज़रूरी नहीं है लेकिन आप ले जा सकते हैं। तो ये डॉक्यूमेंट आपको ओरिजिनल लेके जाने हैं कॉलेज में, वो आपके डॉक्यूमेंट चेक करेंगे, इसके बाद मिलान करेंगे जो आपने ऑफिशियली अपलोड किए हैं, और उसके बाद आपका एडमिशन पक्का हो जाएगा। तब दोस्तों आपकी सेकंड लिस्ट आएगी। अब सेकंड लिस्ट कब आएगी, सेकंड लिस्ट को लेकर बात कर लेते हैं दोस्तों कि सेकंड लिस्ट कब आएगी। देखिए जो बोर्ड की तरफ से समय दिया गया है, कैलेंडर पहले ही जारी कर दिया गया है, ये मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए कल तो आपकी लिस्ट आ चुकी है, पहली लिस्ट। अब आपको ग्यारह तारीख तक तो फीस जमा करानी है, बारह तारीख तक कॉलेज में डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं और ऑनलाइन भी अपलोड करने हैं। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपवर्ड मूवमेंट का ऑप्शन मिलेगा, यानी कि देखिए तेरह तारीख तक आपका एडमिशन हो जाएगा, स्लिप मिल जाएगी। फिर आपको अपवर्ड मूवमेंट कराना यानी कि कॉलेज चेंज करा सकते हैं, उसके लिए आपको चौदह से सोलह तारीख का समय मिलेगा। और अपवर्ड मूवमेंट उपरांत परिणाम की घोषणा, यानी कि अपवर्ड मूवमेंट का रिजल्ट और सेकंड लिस्ट दोनों उन्नीस तारीख को आएंगी, यानी कि सेकंड लिस्ट दोस्तों उन्नीस अगस्त को आएगी। उन्नीस अगस्त तक को आपको वेट करना होगा। जिन छात्रों को कॉलेज नहीं मिली है उनको उन्नीस अगस्त तक का वेट करना होगा।
सेकंड लिस्ट 19 अगस्त को आएगी। एक तो फर्स्ट लिस्ट का तो अपवर्ड मूवमेंट का रिजल्ट आएगा और साथ में दोस्तों आपकी सेकंड लिस्ट का रिजल्ट 19 अगस्त को जारी होगा। तो ये है प्रोसेस दोस्तों BSTC की सेकंड लिस्ट का। तो दोस्तों अब सीटें बची हैं चौबीस हज़ार में से अठारह अठारह सौ सीटें बची हैं, चौबीस हज़ार एक सौ सत्रह। हालांकि आपको बता दूं सभी छात्र रिपोर्टिंग नहीं कराते हैं, कुछ छात्रों का मूड चेंज हो जाता है, कुछ छात्रों का अन्य जगह सिलेक्शन हो जाता है, कुछ छात्र ऐसे होते हैं कि उनको ज़्यादा दूर कॉलेज मिलता है, खासकर लड़कियों के लिए, तो वो BSTC के लिए अपवर्ड मूवमेंट कराते हैं या फिर दोस्तों वो रिपोर्टिंग नहीं कराते हैं। तो ऐसे काफ़ी सारे विद्यार्थी हैं। तो देखिए अभी ओबीसी की तो अपडेट ये है कि दोस्तों आपकी 430 प्लस वालों को ही कॉलेज मिली है। तो जनरल में आप मान के चलिए जो कॉलेज मिली है लगभग कट ऑफ गई है जनरल में आपकी 440 प्लस, जनरल की अधिक ही रहती है। और अगर बात करें ईडब्ल्यूएस की तो ईडब्ल्यूएस में भी आपकी 425 प्लस ही रही है, इससे कम पर किसी को भी कॉलेज नहीं मिली। अगर किसी को मिल गई है तो मुझे कमेंट करना। बाकी ये तो थोड़ी सी एक्सपेक्टेड है। जल्द ही एक और वीडियो आने वाली है जिसमें कि सेकंड लिस्ट में कितनी कट ऑफ गिरेगी। साथ में दोस्तों सेकंड लिस्ट के लिए आपको जो कॉलेज बदलवाना है उसके लिए क्या करना होगा, अपवर्ड मूवमेंट कैसे करते हैं, उसको लेकर भी मैं अपडेट करूंगा। फिलहाल दोस्तों आज की वीडियो इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना। अठारह सौ तिरपन सीटों के लिए दोस्तों सेकंड लिस्ट जारी होगी। इस बार रिकॉर्ड तोड़ काउंसलिंग कराई है सभी छात्रों ने और नंबर भी खासे अच्छे आए हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।